हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ banana smoothie की recipe, जो कि बहुत ही हेल्दी होता है और बहुत ही अच्छा होता है, जो आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा होता है। तो इसे बनाना बहुत ही आसान है। चलिए देख लेते हैं कैसे बनाना है। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि हर न्यू वीडियो की अपडेट आपको समय पर मिल सके। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। Banana smoothie बनाने के लिए यहाँ पे हमने लिया है दो banana, ये केला, साथ में थोड़ी सी टूटी फ्रूटी, थोड़ी सी चीनी, दूध और थोड़ा सा शहद। शहद बिल्कुल ऑप्शनल है। केले को हमने छील लिया है और छोटे-छोटे इस तरीके से पीस कर लिए हैं ताकि इसका पेस्ट बनाने में काफ़ी आसानी हो। अब हमें लेना है एक ग्राइंडिंग जार और ये जो हमने केला काट करके रखा था इसको हम डाल देंगे अपने जार में। साथ में यहाँ पे डालेंगे एक चम्मच हनी यानी शहद। शहद हमारी health के लिए बहुत ही अच्छा होता है तो शहद ज़रूर डालें। यहाँ पे एक चम्मच हमने शहद डाला, साथ में यहाँ पे डालूंगी दो चम्मच चीनी। चीनी ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने एक चम्मच शहद डाला है और शहद भी काफ़ी मीठा होता है। अब हमें लेना है दूध। एक ग्लास दूध का यूज कर रही हूँ, जिसमें से पहले मैं आधा ही दूध डालूंगी। तो मैंने यहाँ पे आधे ग्लास दूध डाल दिया है, ये देखिए। आधा ग्लास दूध डालने के बाद अब हमें इसका ढक्कन लगाना है और इसको अच्छे से पीस कर इसका पेस्ट बना लेना है, एकदम जूसी पेस्ट। तो चलिए पहले हम इसे ग्राइंड कर लेते हैं। ये देखिए हमने ग्राइंड कर लिया है और इसका अच्छा सा पेस्ट तैयार हो गया है, बिल्कुल क्रीमी और इस तरीके का टेक्सचर हमें चाहिए है। अब बाकी बचा हुआ जो दूध है ना, हम उसे भी ऐड कर देंगे और दोबारा से हम इसे एक बार और मिक्स कर लेंगे, यानी चला लेंगे। ये देखिए दोबारा से भी हमने इसे मिक्स कर लिया है और ये बनकर तैयार है हमारी banana smoothie, हेल्दी और बहुत ही स्वास्थ्यवर्धक। चलिए हम ग्लास में निकाल लेते हैं। ग्लास को हमने थोड़े से चॉकलेट सिरप के साथ डेकोरेट कर लिया है और इस तरीके से स्मूदी को हमने डाल दिया है ग्लास में। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़े से tutti frutti. By the way tutti frutti की recipe देखना चाहते हैं तो लिंक ऊपर आई बटन में और नीचे कमेंट बॉक्स में पिन मिल जाएगा, आप ज़रूर चेक कर लीजिएगा। टूटी फ्रूटी नहीं है तो इसके अलावा आप ड्राई फ्रूट्स का भी यूज कर सकते हैं या बिल्कुल इसी तरीके से आप इसे बनाकर पी सकते हैं, बहुत ही हेल्दी होता है। अब इसमें हम banana स्लाइस डाल देंगे और बस थोड़ी देर फ्रिज में रखने के बाद इसे हम सर्व करेंगे ठंडा ठंडा, जो कि बहुत अच्छा लगता है।
तो फ्रेंड्स इंजॉय कीजिए आप banana smoothie. Recipe कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। हम मिलते हैं आपको एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय और बहुत सारा टेक केयर।